हेलो दोस्तो, वेलकम टू माई चैनल, दोस्तो दिखिए आज में ये एक जूती का पैटर्न लेके आई हूँ, दो रंगों में मैंने इसको बनाया है, आप अपने मन पसंद किसी भी दो कलर में बना सकती है, ये जो नाप है मेरा ये 5-6 फूट साइज के हिसाब से है, आप बनाने आता है, वो इसको बना सकता है, उल्टी-उल्टी बिनाई हुई है इसमें, और मैंने ये दो कलर लगा हैं, ग्रे और वाइट, आप मन पसंद कोई भी कलर इसमें लगा सकती है, तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं, इसको बनाया है मैंने बेबी बुल से, य इसको मैंने बनाया है यह देखिए 10 नंबर की सलाई से यह Verme दस नंबर की सलाई है इससे मैंने इसको बनाया है चलिए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना तो ये सिंगल उन से मैं इसमें टोटल 54 यानि की 54 फंदे डालूंगी नॉर्मल ऐसे 54 फंदे हम इसमें डाल लेंगे फंदे बहुत टाइट मढ डाल लिएगा ये देखिए इस तरीके से करते हुए टोटल 54 फंदे यानि की 54 फंदे डाल लेंगे यह देखिए total 54 फंदे मैंने डाल लिये है अब इसको हम बीनेंगे उल्टा उल्टा इस तरीके से पहली सलाई पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए इसको हम complete करेंगे देखिए इस तरीके से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे यह दीखिए इस तरीके से और लास्ट वाले फंदे को हम सीधा बिन देंगे अब इस साइट से भी पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे पहला फंदा उतार लीजिए और पूरे फंदे को इस तरीके से उल्टा उल्टा पूरी सलाई हम कर लेंगे दूसरी सलाई हमारी है ये इस तरीके से पूरा उल्टा उल्टा लास्ट वाला फंदा सीधा ये देखें दूसरी सलाई भी हमारी कम्प्लीट हो गई इस तरीके से और अब हम अपना सेकेंड कलर जो है उसको लगा लेंगे तो यहाँ पर हम नौट लगा लेते हैं डबल नॉट अच्छे से और अपने सेकंड कलर से अब हम बिनाई करेंगे यहां से अब इस तरीके से जैसे अभी तक हमने दो सलाई बनाई है इसी तरीके से इससे भी हम दो सलाई बनाएंगे इसको मैं इस तरीके से फसा देती हूँ, जिससे कि बाद में सिलाई करते समय आपको दिकत न हो, या आप चाहें तो बाद में सिलाई करते समय भी इसको फसा सकती है, सुई से या क्रोसिया से, तो यह देखिए, इस तरीके से यह उन हमारा फस जाता है, पुरा उल्टा उल्ट हमारे हैं इसको भी दोनों तरब से सेब बिन लेते हैं sa 22 कि दोनो ही कलर पनाते समय लास्ट वाला फंदा हम सीधा बीनेंगे इस तरीचे से और पहले फंदे को उतार लेंगे दोनों तरब से जब हम कलर चेंज कर रहे हैं तब तो नहीं लेकिती इस साइड से हम फंदा उतार लेंगे इसको भी पूरा उल्टा-उल्टा बिन लेते हैं यह देखिए दो लाइन हमारी कंप्लीट हो गई एक ग्रे से एक वाइट से अब फिर हम सेम का डार कलर अपना लगाते हुए इसी तरीके से फिर से बिन लेंगे देखिए कलर मैंने यह चेंज करते समय यह पहला फंदा बीना है लास्ट वाला फंदा हम सीधा बिनेंगे रॉंग सैट से दूसरी सैट से जब हम बिनाई करेंगे तो पहला फंदा हम उतार लेंगे जहां से मैं यह कलर लगा रही हूँ वहां का फंदा मैं बिन रही हूँ और दूसरी सैट से करते समय मैं यह फंदा उतार ले रही हूँ तो इसी तरीके से हम इसको बनाएंगे ये देखिए इस तरीके से दो-दो सलाई बनाते हुए ये हमारा wrong side है जहां से हम color change कर रहे हैं और ये हमारा right side है तो दो-दो सलाई बनाते हुए हम total दोनों का मिलाते हुए देखिए इसका भी 11 लाइन और इसका भी 11 लाइन बनाएंगे वाइट वाले की 11 लाइन जब complete हो जाएगी फिर हम इसके आगे ये वाला portion बनाएंगे तो वाइट का 11 लाइन एक सलाई बस color change करने के बाद फिर राइट साइड से मैं बताऊंगी कि आगे क्या करना है पहले इसकी इतनी लाइट में complete कर लेती हूँ फिर आपको आगे बताऊंगी ये देखिए यहां तक हमारी half लाइट हो चुकी है जितना एक साइड के लिए हमें बनाना था और ये वाइट की लाइन देखिए यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नौ, तस और ये ग्यारहमी लाइनिंग मैंने यहां से कलर चेंज करके रॉंग साइड से एक सलाई बना ली है अब हम इसमें से आधे फंदे बंद कर देंगे टोटल 54 फंदे यानि कि 54 फंदे हैं दो-दो फंदे लेके टोटल 27 फंदे बंद कर देंगे इस तरीके से देखिए यहां पर हमारा ये जो है 27 फंदे बंद करने के बाद आगे बनाएंगे ये देखिए आधे फंदे हमने घटा लिए आधे फंदे हमारे हैं तो यहां पर देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26 और 27 यह है हमारा अब देखिए यह पोर्षन हमने घटा दिया अब यहां पर यह इसकी जो चौड़ाई है यह हम बनाएंगे तो अभी इस साइट से हमारी बिनाई सेम चलेगी और बस इतने फंदों में तो यह हमारी एक ला यहां पर यह फंदे घटने के बाद 1, 2, 3, 4, 4 लाइनिंग हम और बनाएंगे प्लस यह एक ग्रे फिर वाइट की एक लाइनिंग रॉंग साइट से तो इतना देखिए यह इतना हमने बना लिया अब इसको हम कवर करेंगे और 1, 2, 3, 4 लाइनिंग यह प्लस यह ग्रे चार और इसके बाद इसमें हम फिर से फंदे अपने कवर करेंगे तो यह देखिए यहां से अब नॉर्मल हमारी यहां तक हमने घटाया है यह अब इसके आगे बस जैसे हम अभी तक बिनते आ रहे हैं सेम भी नहींगे इसके बाद यहां से वाइट की चार एंड ग्रे की चार ल लेते हैं, यहां पे भी देखिए, लास्ट वाला फंदा सीथा, इसी तरीके से, अब इस साइट से फिर हमें उल्टा बिनना है, तो पहला फंदा उतार लेंगे, और इसको हम इसी तरीके से बिनते जाएंगे, यह पहला ग्रे लाइन मेरा कम्प्लीट हो जाएगा, इस लाइन बिन लेते हैं, यह देखिए, यहां पे गी वाली लाइनिंग कम्प्लीट करने के बाद, एक, तो, तीन, चार और यह पांचवी लाइन मैंने स्टार्ट करती है, रॉंग साइट से, अब यहां पे देखिए, यहां पे हमने 27 फंदे घटाए थे, और अब यहां पे हम 27 तो इसके लिए देखिए, आप यह वाइट वाला धागा इसको रॉंग साइट कर लीजिए, और वाइट वाले धागे से इस तरह से करते हुए, यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, और इसी तरह से टोटल 27 फंदे हम डाल लेंगे, पांच, छे, साथ, आठ, ऐसे करते खटाए थे, यह देखिए, यह देखिए, यह फंदे हमने बढ़ा लिये, और अब इसको भी हम इस तरीके से उल्टा-उल्टा बिन लेंगे, और अब यहां से आप काउंट करिएगा अपना यह पहला वाइट का लाइन, क्योंकि अब दूसरी साइट भी हमको टोटल 11 करते हैं, तो यह थोड़े से लूज हो जाते हैं, जब यह सलाई पर से नीचे आते हैं, तो इसको ख्याल करिएगा, और इसी तरीके से अब यह उल्टा-उल्टा हम बिनते हुए, पहली लाइन हमारी यह है, टोटल 11 लाइन बाइट की बनाने के बाद, फिर हमारा यह सूज है, यह कंप्लीट हो जाएगा, तो दिखिए, इस तरीके से इसको हम उल्टा-उल्टा बिन लेंगे, यह देखिए, जैसे मैंने कहा, इस फंदे को टाइट ही रखिएगा, क्योंकि इस तरह बिनने से जब यह फंदे खुलते हैं, तो थोड़े से लूज होते हैं, तो अब यह वाला भी कंप्लीट करके इस तरीके से देखिए, यहां तक यह हमने वाइट की 11 रो बनाई है, और अब इसको काउंट करते हुए हम टोटल 11 लाइन वाइट की बना लेंगे, तो हमारा यह इसकी लंबाई जो है वो कंप्लीट हो जाएगी, यह देखिए, यहां पे यह कंप्लीट हो गया, यहां से जहां हमने फंदे बढ़ाए थे, यह देखिए, एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, क्यारा, और यहां पे दोनों लाइन मैंने इसकी बना ली है, अब ग्रे वाले से इसको हम फिनिश करेंगे, तो सबसे पहले यह वाला उन कट कर लेंगे, और इसको नौट लगा देंगे, यहां पे इसको यह और अब सारे फंदे बंद कर देंगे, इस ग्रे वाले उन से, यहां पे अब कुछ नहीं करना है, सारे फंदे हमको ऐसे, यह रॉंग साइड है, रॉंग साइड से उल्टा उल्टा बिनते बंद कर देंगे इस तरीके से दो दो फंदे लेते हुए सारे फंदे हम बंद कर देंगे इस तरीके से सारे फंदे इस ग्रे वाले से इस तरीके से यह हमारा आएगा इस तरीके से यह हमारा आएगा कम्प्लीट हो गया और अब हम यहां पर यह उन कट कर देंगे इस तरीके से यह हमारा आएगा पैटर्न और अब हम इसकी सिलाई करेंगे अब देखिए यह जो हमारा यह वाला भाग है यहां पर अब आप सुई में धागा लेके दोनों में से कोई भी कलर आप ले सकती है कोई ऐसा नहीं है कि वाइटी लेना है या ग्रेही लेना है जो भी कलर आप लगा रही है तो मैं इस तरह से देखिए यह आप किधर से भी ले सकती हैं ये देखिए ऐसे ये हर एक में से ऐसे ऐसे मैं निकालती जा रही हूँ देखिए सारा इस तरह से कर लेंगे जिस तरह से भी आपको इजी पड़े देखिए ये एक तम किनारे पर ये करना है इसी तरीके से एक दम किनारे पर गैपिंग बहुत जादा मत करिएगा क्योंकि अभी इसको हमें टाइट करके नॉट लगाना है इस तरह से सारे किनारे के पार्ट में ही एक तम किनारे पर ध्यान दीजेगा एक तम किनारे पर हम इसको करेंगे ये इस तरीके से यहाँ पर देखिए मैंने भी ये वाला दागा कट नहीं किया है और ये देखिए अब जिससे हमने सिलाई की है देखिए इसको इस तरह से पकड़ के बीज में कर लेंगे और रॉंग साइट से नॉट लगाएंगे नॉट लगा के इसको अच्छे से टाइट कर दीजे बिल्कुल सेंटर में इसको देखिए अच्छे से हम टाइट कर देंगे ये खीच के फिर यहाँ पे डबल नॉट लगा देंगे इस तरीके से और अब ये जो हमारा सेम धागा है इससे हम ये देखिए इन दोनों को दोनों तरब से देखिए इस तरीके से अच्छे से हम ऐसे सिल भी देंगे जिसे कि ये खुलने ना पाए अब चाहें तो ऐसे भी सिल सकती है जिस भी तरीके से ये अच्छे से फस जाए और जो नॉट है वो अगर खुल भी जाए तो ये हमारा इस तरह से फसा रहे है ये देखिए इस तरह से ये आएगा ये देखिए इस तरीके से ये जो भी है इसको अंदर की तरफ करके हमें फसा लेना है और अच्छे से इसको सिल देना है यहाँ पर जहाँ भी आपको खाली लगता है ये ऐसे और ऐसे इसको हम सिल देंगे इस तरह से इसके बाद फिर देखिए यहाँ पर भी ये धागा है आप चाहें तो इससे भी सिल सकती है या इसको कट कर दीजिए ये पूरा पार्ट हम सिलेंगे ऐसे मिला के और ये सभी को सिल लेंगे फिर ये हमारा पोर्शन जो है इसको हम क्रोश्या से बनाएंगे तो इसकी सिलाई कर लेते हैं पहले ये दीख़िए इस तरीके से धागा मैंने कट कर दिया है और दोनों तरफ को पकड़ के बस ये जो हमने फंदे उतारे हैं इधर के और उधर जो डाले हैं इसको पकड़के आप ऐसे जैसे भी आप सिलाइग सकती है इसको कर लीजिये यह देखिए इस तरीके से सिलके आएगा अब इसको हम सीधा कर लेते हैं इस तरीके से और अब यह जो पोर्शन है यह थोड़ा जादा है तो इसको हम क्रोश्या से बनाएंगे कोई भी क्रोश्या होग आप ले सकती है जो भी आपके पास हो इसको मैंने इलिया है देखिए दस नंबर की क्रोश्या होग आप कोई भी क्रोश्या होग ले सकती है तो अब इसको देखिए कहीं भी एक जगह यहाँ पर इसको फसा लिजिए ऐसे बिना कोई चेन लिए यहाँ पर देखिए यहाँ हमने किया है एक छोड के अगले में बिना कोई चेन लिए एक छोड के स्लिप स्टीट से ऐसे हम इसको एक छोड़ा अगले में पिछे से मैं यह उन भी इसी में फसा ले रही हूँ और चारो तरफ इसी तरह से हम बना लेंगे जो हमारा पैर का पैर डालने का पोर्शन है तो यह देखिए एक छोड़ यह एक में इस तरह से यह थोड़ा सा हमारा टाइट हो जाएगा पूरा सरकल बना लेते हैं यह देखिए साइड का हो गया अब यह वाला जो पोर्शन है इसमें भी इस तरह से बिना कोई चेन लिए इससे यहाँ पे थोड़ा सा यह टाइट हो जाएगा देखिए इस तरीके से अब आगे हम इस साइड इधर भी पूरा सरकल इसी तरह से देखिए यहाँ से हमने शुरू किया इससे यह थोड़ा सा टाइट हो जाएगा पूरा खतब करके यह हमारा जोती पूरा हो जाएगा यह दिखिए इस तरीके से यह हमारा सिल्के आएगा बाद में आप पीछे की तरफ धागा फसा के कट कर दीजिए और यह अच्छे से फिनिश हो जाएगा यह दिखिए दोनों पैर बिल्कुल एक जैसा बनेगा आप किसी में भी कोई भी पहन सकते हैं इसमें कोई अलग नहीं है सेम पैटरन है दोनों पैर के लिए तो दोस्तों नेखिए मुझे उम्मीद है कि यह आपको जरूर पसंद आएगा अगर आपको मेरी यह जूती पसंद आती है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग तब तक के लिए बाए